नमस्ते, मेरा नाम Advit Mishra है। मैं कक्षा 5C में पढ़ता हूँ और आज मैं आपसे जल के बारे में कुछ बातें करूँगा। तो, तो जल क्या है? जल वो चीज़ है जिससे हम जीते हैं। देखिए, जैसे पेड़ों और पौधों को जल चाहिए होता है जीने के लिए, और पेड़ पौधे हमें क्या देते हैं? वायु। वायु से हम जीते हैं, पर अगर पेड़ पौधों को पानी ना मिले तो वो वायु नहीं देंगे और हमें नहीं मिलेगी वायु। और फिर यहाँ पे ना तो कोई पशु पक्षी, ना तो कोई जानवर, ना तो कोई इंसान रहेगा। ये बंजर ज़मीन हो जाएगी। और जल एक ऐसी चीज़ है जो बहुत ही मूल्यवान है, क्योंकि जल हम बहुत से कार्यों में इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि नहाना, खाना पकाना, कपड़े धोना आदि। पर सबसे मूल्यवान, हम जल के बिना जी नहीं सकते, क्योंकि एक आदमी जल के बिना दो दिन ही रह सकता है। जल पीना बहुत ज़रूरी है। जल पीने के बहुत से फ़ायदे हैं। वो हमारे तत्व को निहारता है और हमारे खून को साफ करता है। जल पीना भी बहुत ज़रूरी है दोस्तों, नहीं तो हमें डिहाइड्रेशन नामक एक बीमारी हो सकती है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब जल हमें बहुत सी चीज़ों से मिलता है, जैसे नदियाँ या फिर समुद्र। लेकिन हम हमें समुद्र का पानी तुरंत ही नहीं पीना चाहिए, क्योंकि उसमें नमक होता है। इसलिए पहले वो मशीन से हमारे फ़िल्टर में आता है और फ़िल्टर होके हमें तब पीना चाहिए। हमें ये भी ध्यान रखना चाहिए कि हम कहाँ का पानी पी रहे हैं, क्योंकि मैंने मैंने एक बार कहीं से गलत पानी पी लिया था और मुझे टाइफॉइड नामक एक बीमारी हो गई थी। इसलिए हमें ध्यान रखना चाहिए कि हम कहाँ का पानी पी रहे हैं दोस्तों। लेकिन आपको तो इतनी सारी चीज़ें पता चली पानी के बारे में, लेकिन मैं एक बात तो भूल ही गया, पानी जीवन है। ये तो आपने बहुत बार सुना होगा, लेकिन आपको इसकी असल बात तब, असलता तब पता चलेगी जब आपको पता चलेगा कि हम बस तीन ढाई पानी इस्तेमाल करते हैं और हमारी हमारी शरीर में सत्तर प्रतिशत पानी से ही बनी है। इसलिए दोस्तों, हमें पानी नहीं बर्बाद करना चाहिए, वरना ना तो पीने, ना तो खाने, ना तो नहाने के लिए पानी बचेगा और पेड़ पौधों को भी पानी नहीं मिल पाएगा। फिर मानव जाति का भी अंत हो जाएगा, पशु पक्षी और जानवरों का भी। इसलिए हमें जल बचाना चाहिए। जल जीवन है। और इस, इसी से मैं ये समाप्त करूँगा आपके साथ बातें। तो चलिए अगली बार मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।